Hello my dear students and welcome to Dream Classes. और आज हम लोग AGE RELATED, जी हाँ, आयु संबंधित जितने भी प्रश्न हैं आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। और AGE RELATED के जितने भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आज हम उन प्रश्नों का सॉल्यूशन करेंगे। हमारे साथ आप बने रहिएगा और हाँ, बहुत मजा आने वाला है। बिल्कुल बेसिक से AGE RELATED जितने भी क्वेश्चन है, अगर आपने AGE RELATED कभी नहीं पढ़ा है तो टेंशन की कोई बात नहीं है, बस आप हमारी वीडियो को अच्छे ढंग से देखते रहिए, आप AGE RELATED पूर्ण रूपेण, जी हाँ, अच्छे ढंग से सीख जाओगे। चलिए शुरुआत करते हैं, टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करते हैं। और हम लोग AGE RELATED, जी हाँ, आयु संबंधी प्रश्नों का टॉप मोस्ट वीवीआई, जी हाँ, top most very very important question का आज हम लोग करेंगे सॉल्यूशन। और I hope कि आपको आज की क्लास बहुत ही स्पेशल लगी लगेगी और आप बहुत मजे करोगे आज के क्लास को। ठीक है, शुरू करें बच्चा? तो शुरू करते हैं AGE RELATED question. और पहला सवाल, जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, बहुत बेहतरीन सवाल है और इसको हम बहुत बेहतरीन ढंग से सॉल्यूशन भी करने वाले हैं। और देखिए, आ, कुछ कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं AGE RELATED के जो मैं क्लास क्वेश्चन के बीच बीच में आपको बताते चलूंगा, कॉन्सेप्ट्स भी आपको बताते चलूंगा। फिलहाल देखिएगा सॉल्यूशन। कह रहे रश्मि के माता पिता की कुल उम्र सतहत्तर वर्ष है। सात वर्ष पहले रश्मि के माता पिता की आयु का अनुपात चार अनुपात पांच। अच्छा, सात वर्ष पहले की बात कर रहा है तो सात वर्ष माता में भी घटेगा और सात वर्ष पिता में भी घटेगा। सिंपल सी बात है, अगर बैक होने की बात करें तो दोनों में घटेगा ना। जैसे मान लीजिए कि आप और आपके भाई की उम्र अभी बीस साल है, पांच साल बाद तो पांच साल आपके आपका भाई का पच्चीस हो जाएगा और आपका भी पच्चीस हो जाएगा, यानी पांच पांच साल दोनों बढ़ेगा। तो सवाल है कि रश्मि के माता तथा पिता की कुल उम्र, ठीक है, माता प्लस पिता की कुल उम्र सतहत्तर वर्ष है जी। जी हाँ, रश्मि के माता और पिता की कुल उम्र सतहत्तर वर्ष है। सात वर्ष पूर्व रश्मि के माता पिता की आयु का अनुपात, देखिए ये जो रेशियो गिवन है वो सात वर्ष पहले का है, तो आप क्या कर देंगे, सात वर्ष पूर्व देख लीजिए कि रश्मि के माता पिता की उम्र कितनी थी। अब सतहत्तर में अब क्या लग रहा है, सात घटेगा या सात दूनी घटेगा? सर सात सात चौदह घटेगा। रीजन, क्योंकि सात वर्ष पहले की बात करें तो सात साल रश्मि के माता में भी घटेगा और सात साल रश्मि के पिता में भी घटेगा, यानी सेवेंटी सेवन इंटू टू, यानी कितना वर्ष हो गया जी, चौदह घट जाएगा ना, सॉरी सात सात चौदह घट गया तो आपका हो जाएगा तिरसठ वर्ष। ठीक है, अब देखिए समझिएगा, ये जो आपको रेशियो गिवन है फोर रेशियो फाइव, ये है आपको सात वर्ष पहले का, तो जो दिया रहे, point to be noted my dear student, जो दिया रहे उसका कंपैरिजन, उसका तुलना उसी के साथ, और जिसके बारे में पूछे, जी हाँ, जिसके बारे में आपसे पूछे उससे गुना करेंगे। जो दिया रहे उसका तुलना उसी के साथ, जिसके बारे में पूछे उससे गुना करेंगे। तो हमको दिया हुआ है रश्मि के माता पिता की आयु का अनुपात, लेकिन कब का दिया हुआ है? सात वर्ष पहले का। तो सात वर्ष पहले रश्मि और के माता पिता की उम्र तिरसठ वर्ष। तो जो दिया है भाई तिरसठ दिया हुआ है, लेकिन ये कब? सात वर्ष पहले का। और माता पिता की आयु का ये योग्य है ना तिरसठ, तो यहां पर योग्य कितना है? कहेंगे सर चार और पांच है, योग्य हो गया नौ। तो जो दिया था उसका तुलना उसी के साथ कर रहा है कि उनकी वर्तमान आयु उस समय क्या थी। देखिए वर्तमान निकालने के लिए पहले सात वर्ष पहले का निकाल लीजिए। तो पहले माता का निकाल लेते हैं जी, ठीक है। माता, पहले माता है ना, तो माता और पिता है, तो यानी माता को चार से डिनोट किया जा रहा है, पिता को पांच से डिनोट कर रहा है। तो माता का निकालना है तो माता को चार से गुना करिए, नौ सती तिरसठ, सात चक अट्ठाईस। और सिंपल सी बात है, अगर पिता की बात करें, ठीक है, तो जो दिया है उसका तुलना उसी के साथ, और पिताजी है भाई पांच, क्योंकि बाद में पिता का नाम आ रहा है, नौ सती तिरसठ, सात पचे पैंतीस। ये अट्ठाईस और पैंतीस कब का एज है? ये एज है सात साल पहले का, क्योंकि ये भी सात साल पहले का था, रेशियो भी आपका सात साल पहले का था। लेकिन पॉइंट टू बी नोटेड, प्रश्न पूछ रहा है उनकी वर्तमान आयु क्या थी, तो आप बताइए कि माताजी अट्ठाईस के थे, माताजी अट्ठाईस के थे सात साल पहले, अभी पैंतीस, और पिताजी पैंतीस के थे सात साल पहले, अभी सात जोड़िएगा बयालीस, यानी माता और पिता की उम्र का योग हो गया, माता और पिता जो है पैंतीस और बयालीस। कहाँ है जी, कहाँ है? अच्छा ऑप्शन में नहीं है, कोई बात नहीं है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, आपका ऑप्शन में नहीं है तो नन ऑफ these मार दीजिए, इनमें से कोई नहीं, कोई ऐसा नहीं है कि ऑप्शन नहीं मिला तो हम परेशान हो जाएंगे। देखिए सिंपल है, जो गिवन है आपको वहां तक लेकर जाइए, जो दिया है उसका तुलना उसी के साथ, जिसके बारे में हमें फाइंड आउट करना है उससे गुना करेंगे। बहुत ही सिंपल सा मेथड है, बहुत ही सिंपल सा तरीका है, ठीक है। और I hope कि आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आपको समझ में आना चाहिए, टॉपिक कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए। दूसरा सवाल, ये थोड़ा सा हार्ड था, कोई कोई दिक्कत की बात नहीं, धीरे धीरे हम सीख जाएंगे, you don't worry. चलो जी, दूसरा सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर। दूसरा सवाल क्या कर रहा है, शिवेश तथा ब्रजेश की वर्तमान आयु का योग तीन अनुपात एक है। छह वर्ष बाद यह अनुपात, देखिए सिंपल सी बात है, एक नाम है शिवेश, एक नाम है शिवेश और एक नाम है ब्रजेश, ठीक है। जो गिवन है पहले लिखिए, वर्तमान आयु का अनुपात क्या है? वर्तमान आयु का अनुपात है तीन अनुपात एक। छह वर्ष बाद, छह वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात है बारह अनुपात पंद्रह, हाँ बारह अनुपात पांच। तो कह रहे शिवेश की वर्तमान आयु ज्ञात। एक इस चीज को याद करने से पहले, इस चीज को स्टार्ट करने से पहले एक कॉन्सेप्ट याद रखिएगा जो आपके लिए बहुत जरूरी है। अगर कहीं वर्तमान लिखा रहे, जैसे यहां लिखा हुआ है ना, कहीं वर्तमान लिखा रहे और एक जगह बाद लिखा रहे, तो हम यहां पर किस कौन से समय को देखेंगे, बाद वाले समय को लिखेंगे। अब क्या बाद है कैसे है वो तो हम देखेंगे, you don't worry. अगर एक वर्तमान रहे और एक का पहले रहे तो हम जो है वो पहले वाले समय को कॉपी में नोट करेंगे। अब ये कैसे करना है वो हम सिखाएंगे आपको, you don't worry, ठीक है। अगर एक बाद रहे और दूसरा पहले रहे तो दोनों के दोनों के समय को जोड़ेंगे। एक पहले रहे और एक बाद रहे तब भी जोड़ेंगे, यानी अलग अलग जात वाला रहेगा तो जुटेगा। एक पहले रहे और दूसरा भी पहले रहे तो समय को घटाया जाता है। एक बाद रहे और एक बाद रहे घटाया जाता है। इसको कॉपी में नोट करिए, ये बहुत काम की चीज है। ये हर क्वेश्चन का ये रामबाण है, इतना याद रहना चाहिए, ठीक है। ये ये सारा चीज जो है ये यहां का खेला है जी, ये यहां का खेला है। किस चीज का है? यहां का खेला है। कैसे खेलना है वो हम आपको खेल के दिखाएंगे, ठीक है, you don't worry. तो शिवेश और ब्रजेश की वर्तमान आयु का अनुपात तीन अनुपात एक है, ठीक है। अब समझिएगा इस चीज को, छह वर्ष बाद यह अनुपात बारह अनुपात पांच हो जाता है। तो कर, अच्छा ये नोट कर लिया आपने, ये नोट करना अनिवार्य है, I hope कि नोट कर लिया होगा, नहीं किया तो एक बार फिर से वीडियो देखकर नोट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए, समझिए इस चीज को, शिवेश तथा ब्रजेश की वर्तमान आयु का अनुपात तीन अनुपात एक हमने लिख दिया, छह वर्ष बाद बारह अनुपात पांच हो गया। अब देखिए, पहले आप एक चीज देखिए कि अप एंड डाउन दोनों के, देखिए बहुत सारे टीचर एक्स करके बनाते हैं, आप हमारे मेथड से बनाइए, थोड़ा सा समय लगेगा सीखने में, एक बार सीख जाइएगा, RAHUL SIR को हमेशा याद रखिएगा पूरी जिंदगी। इन दोनों के बीच अप एंड डाउन अंतर बताइए, कहेंगे सर नौ, तीन और बारह में नौ का अंतर है, यहां चार का अंतर है। अगर अंतर दोनों जगह सेम हो, यहां भी और यहां भी, तब परेशानी नहीं है, लेकिन अगर अंतर दोनों जगह अलग अलग हो, जैसा कि आप देख पा रहे हैं सामने वाली स्क्रीन पे, तब परेशानी है। और परेशानी को दूर करने के लिए इसलिए परेशानी है क्योंकि यहां पर जो समय लिखेंगे ना उसका कंपैरिजन अंतर से किया जाता है, और अंतर से करिएगा कहां से, अंतर यहां नौ है यहां चार है, इधर वाले से कंपैरिजन करिएगा ये नाराज हो जाएगा, इधर वाले से करिएगा ये नाराज हो जाएगा। दोनों की खुशी के लिए अंतर सेम करना है। तो अंतर सेम करने का एक रूल है कि अप एंड डाउन देखिए कितना, सॉरी ऊपर ऊपर वाले में देखिए कितना का अंतर है। कहेंगे सर एक जगह तीन है एक जगह एक है, दो का अंतर। आप ऊपर नीचे वाले में दो से गुना कर दीजिए, नीचे वाले में देखिए कितना का अंतर है सर, एक बारह एक पांच है, सात का अंतर, ऊपर वाले में सात से गुना कर दीजिए। अब देखिए अंतर से, सेम हो जाएगा बिल्कुल, ठीक है। सत्तिया इक्कीस अनुपात सात काटना नहीं है, बारह दूनी चौबीस अनुपात दस। अब बताएं कि इन दोनों के बीच कितना का अंतर? कहेंगे सर तीन का अंतर। इन दोनों के बीच भी कितना का अंतर? तीन का अंतर। ओहो सॉरी, ठीक है। अब ये जो है ये वर्तमान एज आपको दिया हुआ है और ये क्या है, छह वर्ष बाद का एज दिया हुआ है। अब देखिए अभी अभी हम डिस्कस कर रहे थे कि एक वर्तमान रहे और एक बाद रहे, तो हम बाद वाला उठाएंगे। बाद में कितना है? कहेंगे सर बाद में छह वर्ष है, बाद में हम उठाए छह वर्ष। कहेंगे सर इसके साथ क्या करना है? इसका कंपेरिजन, इसका तुलना अंतर से करना है। अंतर यही है ना, और अंतर से तब करना है जब अंतर समान हो, क्योंकि यहां भी तो कर सकते थे ना, लेकिन अगर इधर यहां पर नौ लिख दीजिएगा तो ये वाला नाराज हो जाएगा, कहेगा हमको क्यों नहीं लिखे, और अगर चार लिख दीजिएगा तो ये वाला नाराज हो जाएगा। तो वैसे कंडीशन में अब अंतर ही सेम कर दीजिए, लो भाई तीन लिखेंगे तो वो भी खुश हो जाएगा, इसको लिखेंगे तो ये भी खुश रहेगा, क्योंकि दोनों एक ही चीज है। तो अंतर का तुलना, देखिए वर्तमान से छह वर्ष बाद जाना एक तरह का अंतर है, तो अंतर का तुलना अंतर से। और सवाल क्या पूछ रहा है? सवाल कर रहा है शिवेश की वर्तमान आयु। पहले वर्तमान में आइए, अब जो गुना करने के बाद वाले में आना है, पहले वाले से कोई मतलब नहीं है। वर्तमान में आइए और भाई शिवेश के बारे में पूछ रहा है, शिवेश पहला ही था ना, तो शिवेश की वर्तमान आयु अगर पूछ रहा है तो टोटल का तुलना अंतर का तुलना अंतर से, और शिवेश के बारे में पूछ रहा है तो जो पूछे उससे गुना। शिवेश की वर्तमान आयु इक्कीस है, तीन दूनी छह, इक्कीस दूनी बयालीस वर्ष है ऑप्शन में, बिल्कुल है, ठीक है। ये हो गया शिवेश की वर्तमान आयु। देखो अगर थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है तो डोंट वरी, ये प्रॉब्लम जल्द सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि कुछ ऐसे बच्चे होंगे जिनको थोड़ा सा समझने में दिक्कत आ रहा है, AGE RELATED है ही कुछ ऐसा। लेकिन हाँ, अगर मैं बेसिक से बता दूं, समझिएगा इस चीज को कि एक वर्तमान रहे एक बाद रहे, बाद वाले को जोड़ेंगे। यहाँ एक जगह बाद रहे और एक जगह वर्तमान रहे और पहले रहे तो पहले वाले को जोड़ेंगे। एक वर्तमान और एक बाद यानी अलग अलग रहे तो जोड़ देंगे। एक बाद और दूसरा भी बाद रहे तो घटा देंगे। एक पहले और दूसरा पहले रहे तब भी घटा देंगे। यानी समान ध्रुवों में प्रतिकर्षण, वही मैग्नेट वाला और वो, असमान ध्रुवों में आकर्षण, मैग्नेट वाला रूल हमने पढ़ा है ना, वही कूलम्ब्स लॉ, ठीक है, उसी चीज को यूज करना। दो तीन प्रश्न होने दीजिए, समझ में हंड्रेड परसेंट जाएगा, ये हमारी गारंटी है, ठीक है। आइए दो तीन प्रश्न होने दीजिए, हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा। मुक्ता रश्मि से चौदह वर्ष बड़ी है, दस वर्ष बाद उनकी उम्र का अनुपात पांच अनुपात तीन हो जाएगा। तो सवाल करें मुक्ता की उम्र, मुक्ता रश्मि से चौदह वर्ष बड़ी है, दस वर्ष बाद उनकी उम्र का अनुपात पांच अनुपात तीन हो तो मुक्ता की उम्र, एक मिनट, मुक्ता रश्मि से चौदह वर्ष बड़ी है, मुक्ता रश्मि से चौदह वर्ष बड़ी है, ठीक है, ये तो ठीक है, पॉइंट अच्छा लग रहा है। आ, अब कह रहा है कि दस वर्ष बाद उनकी उम्र का अनुपात पांच अनुपात तीन होगा।
अच्छा कोई बात नहीं, क्योंकि दस वर्ष बाद हो जाए या बीस वर्ष बाद हो जाए, इन दोनों के बीच डिफरेंस तो वही रहेगा ना, चौदह साल का ही रहेगा ना। जैसे मान लीजिए हम अपने भाई से बीस साल दो साल बड़े हैं, तो दस साल बाद भी दो ही साल के बड़े रहेंगे, क्योंकि हम बढ़ेंगे तो वो भी बढ़ेगा। पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल, तीस साल भी हो जाएगा, तब भी हम दो ही साल के बड़े रहेंगे, क्योंकि हम बढ़ेंगे तो वो भी बढ़ेगा। <laughs> सिंपल सी बात है। तो मुक्ता रश्मि से चौदह वर्ष बड़ी, यानी इन दोनों के, ये मुक्ता का पांच हो गया और रश्मि का तीन है। आप बताइए कि मुक्ता रश्मि के बीच कितना का अंतर है? दो का अंतर। उम्र में कितना अंतर है? अंतर का तुलना अंतर से, ठीक है। और अगर हम मुक्ता का निकाल लेते हैं तो कहेंगे सर मुक्ता पांच है, सात पचे पैंतीस। अगर रश्मि की बात करें तो कहेंगे सर अंतर का तुलना अंतर से। देखिए सिंपल सी बात है, करे मुक्ता जो है रश्मि से चौदह वर्ष बड़ी है और यहां मुक्ता रश्मि से कितनी बड़ी है? दो बड़ी है, तो अंतर का तुलना अंतर से, चौदह वर्ष में रेशियो में दो, तो अंतर का तुलना अंतर से। और अगर रश्मि की बात करें तो तीन निकालेंगे, सत्तिया इक्कीस। अब देखिए कि दस वर्ष बाद मुक्ता और रश्मि का अनुपात, तो बताइए दस वर्ष बाद मुक्ता हो जाएगी पैंतीस साल की और रश्मि हो जाएगी इक्कीस साल की, तो कह रहा है कि होगा तो मुक्त दस, अच्छा हाँ, तो कह रहा है मुक्ता की उम्र क्या है, मुक्ता की उम्र अभी क्या है, सिंपल समझिएगा। मुक्ता अभी कितने की हो जाएगी दस वर्ष बाद? पैंतीस की, सिंपल समझिएगा। मुक्ता रश्मि से चौदह वर्ष बड़ी है और मुक्ता और रश्मि के बीच रेशियो है फाइव रेशियो थ्री, तो अंतर का तुलना मुक्ता को पांच लिखे रश्मि को तीन लिखे, अंतर दो, दो का अंतर है। और उम्र में कितनी बड़ी है? चौदह का, तो अंतर का तुलना अंतर से। और अगर हमें मुक्ता चाहिए था तो हम पांच से गुना किए, पैंतीस वर्ष की मुक्ता हो जाएगी। कब? क्योंकि ये जो रेशियो गिवन है ये दस वर्ष बाद का रेशियो गिवन है। रश्मि की बात करें अंतर का तुलना अंतर से, और रश्मि भाई तीन है तो तीन से गुना किया इक्कीस। ये जो पैंतीस और इक्कीस आया ये कब का डाटा है, वर्तमान का नहीं है, क्योंकि हमको रेशियो आप देखिए ना, रेशियो जो आपको गिवन है दस वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात पांच अनुपात तीन, यानी इन दोनों का जो आपका एज आया है वो दस वर्ष बाद का है। सवाल क्या पूछा है, मुक्ता की उम्र क्या है, आप ही बताइए ना। अगर आप दस वर्ष बाद पैंतीस साल के हो जाएंगे तो अभी कितने का, मुक्ता अब दस वर्ष बाद पैंतीस की हो जाएगी, तो मुक्ता की वर्तमान उम्र है का मतलब वर्तमान पूछ रहा है जी, मुक्ता की वर्तमान उम्र पैंतीस में दस घटा दीजिए, क्योंकि दस साल बाद वो पैंतीस की होगी, अभी पच्चीस वर्ष की है। A is the right answer. बिल्कुल बोलिएगा समझ में आना। एक बार फिर से वीडियो देखिए, हंड्रेड नहीं टू हंड्रेड परसेंट आपको समझ में आएगा, संतुष्टि आपको मिलेगा, हंड्रेड नहीं टू हंड्रेड परसेंट। ठीक है, ready for the next question. चलो, दस वर्ष पहले रश्मि के माता तथा पिता की उम्र का अनुपात तीन अनुपात एक था। देखिए ये बहुत बेहतरीन सवाल है जी। रश्मि के माता रेशियो पिता, दस वर्ष पहले रश्मि के माता तथा उसके पिता, अच्छा रश्मि के माता तथा उसकी उम्र, अच्छा ओके ओके, एक माता जी हैं और एक रश्मि खुद है, मुझे लगा उनके पिताजी हैं, माता रेशियो रश्मि, ठीक है। दस वर्ष पहले रश्मि के माता तथा उसकी उम्र का अनुपात एक, माता जी तीन थे, रश्मि एक थी। कब?
दस वर्ष पहले। इस क्वेश्चन को करने के बाद आपका दिमाग खुलेगा, हंड्रेड नहीं टू हंड्रेड परसेंट। दस वर्ष बाद, अब देखो यहां पे दस वर्ष बाद उनकी उम्र जो है वो तेरह और सात हो जाती है, है ना। तो सवाल करें रश्मि की वर्तमान उम्र ज्ञात करें। चलिए पहले हमें अंतर सेम करना है, सबसे बड़ा जरूरी काम वही है, क्योंकि जब तक अंतर सेम नहीं रहेगा तब तक हम सॉल्यूशन करने। अंतर कितना, कहेंगे सर ये तो दस का अंतर है और यहाँ तो छह का ही है, परेशानी है। परेशानी को दूर करने के लिए रूल भी बताए हैं, रूल बताए हैं ना कि रूल कैसे बनेगा कि भाई ऊपर वाले अंतर से, ऊपर में कितना तीन और एक में दो का अंतर, नीचे वाली संख्या में गुना कर दीजिए, और यहाँ तेरह और सात में नीचे वाले अंतर में ऊपर वाली संख्या से गुना कर दीजिए, तेरह और सात में छह का अंतर इंटू सिक्स इंटू सिक्स, ठीक है। तो अब जो हो गया वो छह तिया अठारह और यहाँ छह, यहाँ तेरह दूनी छब्बीस और यहाँ सात दूनी चौदह, ठीक है। अठारह और छब्बीस में आठ का अंतर और चौदह और छह में आठ का अंतर, देखिए अंतर अंतर सेम। अब देखिए वो जो रूल हम फर्स्ट वीडियो में फर्स्ट क्वेश्चन में बताए थे कि एक पहले रहे और एक बाद रहे, ध्यान से सुनिए जो मैंने बताया था वो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट यूज हो रहा है। एक पहले रहे और एक बाद रहे तो एज को हम जोड़ देंगे, यानी उम्र को, मतलब जो भी है समय को जोड़ देंगे, तो दस दस बीस, और इसका कंपेरिजन अंतर से होना चाहिए, और अंतर से तभी होगा जब अंतर हंड्रेड परसेंट दोनों तरफ सेम रहेगा, है आठ आठ सेम, तो अंतर का तुलना, क्योंकि देखिए एक दस वर्ष पहले एक दस वर्ष बाद, तो एक तरह का अंतर है। सवाल क्या पूछ रहा है, सवाल देखिए बड़ा डेंजरस सवाल है जी, रश्मि की वर्तमान आयु, वर्तमान का तो कहीं रेशियो ही नहीं है, एक दस वर्ष पहले का रेशियो है, एक दस वर्ष बाद। ऐसा करते हैं ना, रश्मि का दस साल पहले वाला एज निकाल लेते हैं, फिर दस साल जोड़ देंगे। जैसे मान लीजिए आप दस साल पहले दस बारह साल के थे, तो अभी कितने, बारह दस बाईस, तो सिंपल सी बात है। तो दस वर्ष पूर्व किसका, रश्मि की आयु, क्योंकि प्रश्न यही पूछ रहा है कि रश्मि की वर्तमान आयु, पहले दस साल पहले देख लेते रश्मि कितने की थी, तो दस वर्ष पहले रश्मि अट्ठारह की थी, क्योंकि तीन गुने छह, पहले बोले गुना करने के बाद जो है, तो अट्ठारह की थी, तो हमने अट्ठारह से गुना कर दिया, चार पचे बीस, चार दूनी आठ, दो नमा अठारह। दस वर्ष पहले रश्मि थी पैंतालीस वर्ष की, अब जो है, अब वर्तमान में रश्मि हो जाएगी पैंतालीस प्लस दस, पचपन, फिफ्टी फाइव ईयर्स की हो जाएगी Rashmi. And A is the right answer of this question. एक बार बताएंगे संतुष्टि हुआ या नहीं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, बहुत ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था, और इस तरह के प्रश्न काफी बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक बार फीडबैक दे दीजिएगा कि कैसा लगा, और मिलते हैं अगले क्लास में इससे भी बेहतरीन क्वेश्चन लेकर।